हेलो एवरिवन वेलकम टू माई चैनल देखिए फ्रेंड्स आज मैं आपको यह बहुत प्यारा सा यह देखिए अंदर इसमें फ्लावर बने हुए बाहर यह जहलर का है और यह राम शेप में बनके कंप्लीट होगा फ्रेंड्स यह बहुत बड़ा मैंने डॉरमेट बनाया है पुजा का आसन स्टार्ट किया है छे फ्लावर में यह बनके कंप्लीट होगा तीन इसमें बन गए हैं तीन अभी और बनेंगे और यह देखिए फ्रेंड्स तीस फंदे मैंने अंदर डाले हैं दस फंदे की मैंने भार जालर लगाई है इसमें यह आप देख सकते हो बहुत सुन्दर इसकी लुक है तो फ्रेंड्स अगर यह डिजाइन आपको पसंद आया है तो प्लीज इसे जल्दी से लाइक कर लीजिए चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए बैल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरी नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सब से मैं पहले मिले तो चलते हैं डिजाइन बनाना स्टार्ट करते हैं यह देखे फ्रेंड्स इसके लिए मैंने नो नमबर की नीडल्स का मैंने इसमें यूज किया है पतली उन है तो मैंने इसको डबल किया है डबल करने से फ्रेंड्स थोड़ा सा इसका स्टाफ मोटा बनता है यह देखिए सबसे पहले हम इसमें सिंपल एक नोट लगा लेंगे यह देखिए बिगनर्स के लिए बता रहे हूं फ्रेंड्स में जिसको डालने आते हैं वो आप अपने इसाब से इसमें फंदे डालें एक नोट से हो गया एक यह हो गया दो तीन चार यह देखिए ऐसे हम इसमें फंदे डाल लेंगे यह देखिए तो फ्रेंड्स मैं इसमें 15 फंदे मैं इसमें यह डालूंगे और आगे फिर 25 फंदे मैं वाइट कलर चे डालूंगे तो मैं इसमें फंदे डाल लेती हूँ फिर हम अपना डिजाइन स्टार्ट करें यह देखिए फ्रेंड्स मैंने इसमें 25 फंदे आगे डाल लिये हैं क्योंकि 10 फंदे हमारे जालर के हैं और यह फंदे हमने हाफ हाफ रखने हैं 15 मैंने यह डाले हैं और 15 ही यह डाले हैं जा 1. 15 अगर बिना जालर के इसमें 25 फंदे है तो 15 फंद आप इस कलर के आप आफ़-आफ़ीन ले लिजिए अगर 40 फंदे का बनाव बिना जालर के बराबर फंदे आपने इसके लेने हैं और यह देखेंन हमारा इस साइड से Lisa अगा हमारी बनेगी और जालर का हम इस साइड से डिजाइन बनाएंगे यहां से थोड़ा सा समझने के बाद फेंड्स बनाने में फिर आसानी होगी आपको इसलिए मैंने आपको पहले बताया है यह देखिए यह हमारे हैं जालर के दो तीन, च्यार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस यह हमारे जालर के हैं अब डिजाइन के फंदे हम यहां से काउंट करेंगे देखिए एक, दो, तीन, च्यार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, और यह चोदा, चोदा फंदे हम यह बनाएंगे और यह देखिए पंदरबा फंदा मैं इस कलर में कनवर्ट कर दोंगी द्यान से देखिए यह हमारा यहां पर जोइंटी भी लग गया और हमारे फ्लावर की स्टार्टिंग भी हो गई और आगे के फंदे देखिए यह यह हमारे पंदरा फंदे हैं एक हमने इसमें एड कर लिया है तो हम इसका एक फंदा पीछे छोड़ देंगे एक एक फंदा अभी सही सीरों से हम छोड़ना स्टार्ट करेंगे यह देखिए और हम यही से वापस टर्ण करेंगे राइट साइड से फ्रेंड्स जो जैसा है हम वैसा ही बनाएंगे एक बार देख लीजिए फस्ट वाले को हम ऐसे ही उतार लेंगे यह देखिए उल्टा उल्टा हम इसको बनाएंगे दौनों साइड से जालर बनाने की आपकी अपनी चौईस है आपको जालर अच्छी लगती है तो बनाईए और वैसे आपको प्लेन बनाना है तो आप प्लेन भी बना सकते हो यह देखिए यह आपने थ्रेड कैसे करना है इसको हम पीछे कर देंगे यह देखिए और पीछे से ऐसे क्रोस करके आगे लेके आएंगे देखिए दो तेन चार पाँच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा और यह चोदा चोदा इफन देथे फ्रेंड्स अब यहां से हम अपनी जालर स्टार्ट करेंगे हर बार फिरा अलग से दिखाई देगी इसलिए मैंने फंदेगी ने हैं यह 10 फंदे मैंने जालर के रखे हैं तो अब देखिए इसको कैसे बनाएंगे इसको हम थ्रेड को पीछे कर देंगे यह वाला फंदा हम सीधा यहां पर हमने हर बार एक फंदा बढ़ा नाह देखिए ऐसे हम बनाएंगे तो एक हमारा यह फंदा जाली से बढ़ गया यह बढ़े हुए फंदे फ्रेंड्स हम सीधे बनाएंगे यह जो मेरे इस डिजाइन में देखिए बने हुए हैं और यह आगे के फंदे हम उल्टे बन देखिए तिन चार पांच चेष 17 और यह आठ मा फंदा हम सीधा बना लेंगे यह लिख यह हमारे यह आपन पर 10 पंदे थे एक फंदा मैंने सीधा बनाया फिर एक पे हमने यह जाली डाली और आठ हमने यह बना लिए इस साइड से इसको अब हम ऐसे ही बनाएंगे उल्टा-उल्टा यह देखिए थोड़ी सी जब बन जाएगी तो आपको बैक साइड से भी यह दिखाई देगी यह जाली वाला फंदा है इसको भी हम बना लेंगे यह बड़ा हुआ फंदा और यह हमारा सीधा फंदा है यहां तक हमारे यह जालर के हैं दस थे 11 होगे एक हमने बड़ा लिया थ अब यह देखिए यह आगे के फंदे हैं हमारे डिजाइन के एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा अब हम तेरा फंदे बनाएंगे यह फंदा हम फिर से इसमें यह देखिए कनवर्ट कर देंगे और यह सारे हम उल्टे बना लेंगे और एक फंदा हम फिर से पीछे छोड़ देंगे दो फंदे हमारे पीछे छूट गए हैं यही से वापस मूड जाओंगी मैं यहाँ से जो जैसा है फ्रेंड्स वैसा यह बनाओंगी यहाँ पर हम थ्रेड को क्रोस कर लेंगे मैं यहाँ तक आ जाती हूँ फिर मैं आपको जालर एक बार फिर से दिखाऊंगी यह रो में उतार के यहाँ तक बना लेती हूँ यहाँ तक फ्रेंड्स मैंने सारे फंदे बना लिये हैं आप फिर से देखिए यह हमारा सीधा फंदा है इसको हम सीधा बनाएंगे द्यान से देखिए इसको हमें हर बार सीधा बनाना है अब यह देखिए आपको दिखाई देगा अलग से थ्रेड अपनी तरफ करेंगे यह हांपे फिर से हम Alek Anda भड़ा लेंगे। दीखिए यह हमारे पास दो फंदे हो गई हैं बड़े हुए इनको हम सीधा बना लेंगे यह आग्ये जो फंदे हैं हमारे एक दो हुए तेन चार पांच शे अधूराइवा बनाएंगे और मैं यहां तक इसको बना लिती हूँ, उसके बाद फिर मैं आपको एक बार और बताऊंगी, यह देखे फ्रेंट्स, दो स्टेप हम उपर की तरफ बढ़ गई हैं, अब हम यहां पे कोई भी फंदा उपर की तरफ नहीं करेंगे, जो जैसा हम वैसा ही बनाएंगे, थ्रेड को ऐसे क्रोस कर लेंगे, यह देखे, यहां से अब हम ऐसे ही बनाएंगे, और पिछे हम एक फंदा छोड़ देंगे, यह देखे, यह तीसरा फंदा हम ने छोड़ दिया, यहीं से वापस हम मुड जाएंगे, यह देखे, फ्रेंट्स, यहां पे हमारी यह, एक लाइन बन जाएगी, यहाँ पे हमने 5 लाइन बनाने है अपने, यह आप देख सकते हो, यहाँ पे हम कोई फंदा नहीं बढ़ाएंगे, यह 13 फंदे हमारे यही साइड बचे हुए हैं, इनको हम ऐसे ही बनाएंगे, नजदिक से देखिए, 1, 2, 3, 4, 5, 5 लाइन यह 10 रो मै और यह जो जालर है हमारी, जालर में हम यहाँ पे बीच में एक फंदा बढ़ा लेंगे, और यहाँ से हम यह ऐसे ही बनाएंगे, एक बार देख लीजिए, मैं यह रो उतार के 8 रो मैं और उतारूंगी, फिर मैं आपको उपर का दिखाऊंगे, सेम ऐसे ही बनाना है, कोई फंदा हम यहाँ पे नहीं बढ़ाएंगे, हम इसको ऐसे ही बनाएंगे, यह देखिए, यह दूसरी लाइन हमारी यहाँ पे बन गई है, मैं यहाँ पे तीन लाइन और बनाऊंगी, सोरी, छे रो में और उतारूंगी, यह उतारने के बाद इस से अलग छे रो में और उतारूंगी, यह देखिए, नस्दिक से देखिए, दो लाइन हमारी यह बन गई है, तो फ्रेंट्स मैं यह बना लेती हूँ, पिछे आपने ऐसे एक एक फंदा छोड़ना है, और जहलर में आपने यहाँ पे फंदा बढ़ाना है, जब हमारे यहाँ पे आट फंदे बढ़ जाएंगी, जितने हमारे आगे हैं, आट फंदे बढ़ जाएंगे, फिर मैं आपको बताऊंगे कि हम इसकी जहलर की शेप इसको कैसे देंगे, तब तक मैं यह बना लेती हूँ, आप भी बना लीजिए, यह देखिए, नजदिक से देखिए फ्रेंट्स, एक, दो, तीन, च्यार, पांच, दस रो मैंने उतार ली हैं, यह पांच लाइन हमारे यहाँ पे बन ग देखिए, बड़े फंदे हम ऐसे सिद्धे बनाते जाएंगे, और यह जो हमने जालर के लिए थे, यह फंदे हम उल्टे बनाएंगे, आप देखिए, यहाँ से उल्टा उल्टा हम बनाते हुए, मैं नीचे तक आ जाऊंगी, यहाँ तक, यहाँ तक मैं इसको बना लेती यह देखे फ्रेंड्स यह हमारे 13 फंदे बन गए थे तब हमने यह आपे लाइन बनाई थी तो देखिए अब हम इनको वापस एक फंदा मैं इस वारिस में एड़ कर लूँगे यह हमारे होगे 14 फंदे यह आगे के मैं ऐसे ही बनाऊंगे और एक फंदा पीछे छोड़ दोगे यह देखिए एक एक फंदा पीछे छोड़ते हुए हम उपर की तरफ बढ़ रहे हैं एक फंदा मैंने छोड़ दिया यहीं से टरंड करूंगी राइट साइड से ऐसे ही एक हम यहाँ पे बढ़ा लेंगे अपना फंदा फिर मैं इस साइड आके फ्रेंड इसमें एक फंदा में और एड़ कर लूँगे यह हमारे यहाँ पे 15-15 फंदे हो जाएंगे फिर हम इसके उपर फ्लावर बनाएंगे यह देखिए फ्रेंड्स पिछली बार हमने एक स्टेप अंदर की तरफ आये थे एक हमने और ले लिया है यह देखिए जैसे हमने नीचे बना रखा था ऐसे ही हमने उपर इत्तेरा फंदे बच गए थे फिर हमने 14 किये अब हमारे यह 15 फंदे वापस हो गई हैं और यह जाएंगे मैं इस साइड में आ जाओंगी फ्रेंड्स हमारी जालर में चेंज आएगा यहां पर मैं एक फंदा बढ़ा लेती हूं आठ फंदे हमारे बढ़ जाएंगे तो मैं यहां पर आ जाती हूं बनाती हुई यह देखिए सिधा फंदा हमने बना लिया है एक फंदा हम फिर से बढ़ा लेंगे और ये सारे ये फंदे सीधे बना लेंगे आठ फंदे फ्रेंड्स हमारे यहां पे बढ़ गए है इसको उल्टा बनाएंगे मैंने फ्रेंड्स दस फंदे की जालर बनाई है तो दो फंदे तो हम यहां पे रखते हैं एक ये सीधे के लिए और एक जिस पे हम जाली बनाते हैं और इस साइड में मेरे ये आठ फंदे बढ़ गए हैं तो अब ये आठ फंदे मैं यहां पे घटा दूगे वापस जिससे हमारे जालर की शेप है इस साइड से हम गटाएंगे तो ध्यान से देखिए एक, दो का एक किया एक, दो तेन चार पाँच छे साथ और ये आठ ये देखिए फ्रेंड्स आठ फंदे हमने यहाँ पे अपने घटा लिये हैं अब ये आगे के फंदे हम ऐसे ही बनाएंगे ये देखिए ये वापस फ्रेंड्स ये जो हमारा सीधा फंदा है ये देखिए आप देख सकते हो इस साइड ये हमारे दस फंदे वापस जो हमने लिये थे एक, दो, तीन, च्यार और पाँच जोडे से गिने हैं दस फंदे हमारे वापस है जो जालर के हमने लिये थे वो रह गई हैं और ये देखिए यहाँ पे हमारी जालर की शेप आ गई है अब यहाँ से देखें फ्रेंट्स यह हमारे डिजाइन के फंदे हैं यह फाहम एक दो तेन च्यार फंदे ही बनाएंगे यहाँ पे मैं इसमें एक कलर और एड करूँगी अब ध्यान से देखिए एक आप इसकी यहाँ पे नोट लगा लीजिए एक, दो, तेन, च्यार, पांच, छे, साथ, आट, नो, दस, ग्यारा यह देखिए पंदरा फंदे थे, च्यार मैंने छोड़ दी, ग्यारा फंदे मैंने बना लिये हैं और यह आगे के भी जो हमारे फंदे हैं, यह हम इससे बना लेंगे यह देखिए, च्यार, पांच, और छे, एक फंदा यह हम इस बार छोड़ देंगे और यहीं से वापस मुर जाएंगे यह देखिए, और राइट साइड से जो जैसा है, मैं वैसा ही यहां तक बना लेती हूं फ्रेंड्स, फिर जालर का मैं आपको दिखाऊंगे यह देखिए फ्रेंड्स, यह चैर फंदे मैंने जो वाइट के रखे थे यह उटे बना लिए हैं और यह इसी एक ब्लू कलर के बना लिए हैं और यह आगे के फंदे त्रेड अपनी तरफ करेंगे और यह देखिए यह हम उल्टे बना देंगे इस साथ फंदे हम उल्टे बना देंगे और आठ्मा फंदा फ्रेंड्स हम सीधा बना देंगे यह देखिए यह सीधा बनाने से फ्रेंड्स देखिए हमने फंडे बंद किये थे तो यह देखिए नजदी चैन सी बन गई और यह इस साइड से भी तो आपका बहुत इस सफाई के साथ यह बन के कम्प्लीट होगा अब देखिए फ्रेंड्स जैसी हमारी यह साइड लाइन आ लाइगा वह मैं आपको बताऊंगी इस साइड से जालर के फंडे हमने हर बार ऐसे ही सिम्पल बनाने हैं यह देखिए हमारा बड़ा हुआ फंडा इसको भी हमें से बना लेंगे आप देखिए फ्रेंड्स यह आगे हमारे पास च्यार फंडे हैं अब हम यह पांच बना लेंगे एक फंडा हम इसमें से और एड कर लेंगे और यह बाकी के फंडे इसी कलर से मैं बना दूंगे और एक फंडा पीछे जोड़ दूंगे कि यहीं से वापस मुड़ जाऊंगे राइट सैड से मैं एक फंडा बढ़ डालूंगे और यह जो उल्टे हैं इनकों उल्टा बनाऊंगे किनारे वाले को सिधा बनाऊंगे तो तो मैं इस रो को उतार लेती हूँ, ये देखे फ्रेंड्स, ये रो मैं उतारने के बाद इस साइड से भी मैंने यहां तक बना लिया है, पहले हमने यहां पे चार फंदे छोड़े थे, एक हमने पिछली बार इसमें एड किया था, तो ये पांच हो गई, एक फंदा मैं इसमे फिर से वाइट का बना लिया, ये हमारे उपर छे फंदे हो गई हैं, और पिछे हम ऐसे ही बना के और एक फंदा पिछे छोड़ देंगे, और अब की बार मैं फ्रेंड्स, उपर हम ये फ्लावर बनाएंगे, ये जो उपर फ्लावर ये बना हुआ है, अगली रो से इसको उ उतार लेती हूँ, यहाँ पे फंदा बढ़ाऊंगी, ये उटे-उटे ऐसे ही बना के इस साइड में आ जाऊंगी, ये देखिए, यहाँ तक आ गई हूँ मैं, अब ये हमारे डिजाइन के हैं फ्रेंड्स, छे फंदे हमारे ये वाइट वाले हो गई हैं, तो इन में से मैं च्यार फंदे बनाऊंगे, द्यान से देखिए, ये जालर के आगे से मैंने च्यार फंदे बना लिये हैं, और ये दो फंदे, फ्रेंड्स, आप यहाँ पे कोई भी कलर लगा लीजिए, मैं जो निच्चे वाला फ्लावर बनाया है, मैं इसी का थ्रेड उपर लेके आई हू मैं इसी से दो फंदे बना दूँगे, और आगे के फंदे हम इसी कलर से बनाएंगे, द्यान से देखिए, एक एक फंदा हम पराबर पिछे से छोड़ते हुए, आएंगे जैसे पहले छोड़े थे, ये देखिए, एक फंदा और छोड़ दिया, यही से वापस है, मुड़ जाएंगे, राइट साइड से जो जैसा है, मैं वैसा ही बना के इसको कम्प्लीट करूँगी, और यहां पे आपने हर बार एक फंदा बढ़ाना है, तो यहां पे फंदा मैं बढ़ाऊंगी, और इस रोग को कम्प्लीट करूँग, यह देखिए, यहां तक जालर के फंदे, यहां तक मैंने बना लिए फ्रेंड्स यह च्यार फंदे हमारे बचे हुए हैं तो अब हमें क्या करना है कि देखिए एक फंदा हम इस साइड से इसमें बढ़ा लेंगे जो उपर का फ्लावर बनाएंगे एक हमने वाइट का ले लिया दो पिछली बार हमने पहले ही बनाए थी और एक इसमें से लिलेंगे यह देखिये और बाक्की के फंदे में ऐसे ही बना दूँगे इसमें friends हम हर बार एक एक फंदा कोई चेंज नहीं करेंगे पिछे एक एक फंदा छोड़ेंगे जालर में हम हर बार कितरे एक फंदा अपना बढ़ाएंगे जालर अपनी अलग है और इस डिजाइन में ये अब हमारे चार हो गए अगली बार फिर हम एक इस साइड से एक इस साइड से एड कर लेंगे फिर एक इस साइड से एक इस साइड से इसमें हम एड कर लेंगे हमारे पास यहां पे friends ये जालर का है सीदा फंदा यहां पे एक फंदा बच जाएगा ये दो फंदे और इस साइड में हम एक के करके add करेंगे और दो इस साइड से add करेंगे फिर मैं आपको आगे का बताऊंगे यह देखें इतना flower हमने बना लिए है एक फंदा last का मैं इसमें फिर से add करूँगी तो देखें एक दो टेन चर पांच छे साथ आठ फंदे हमारे हो गई है और friends यह हमारा हाफ फ्लावर बन गया है यह आप देख सकते हैं अब तक हमने फंदे छोड़े थे लेकिन अब हम इसमें फंदे आगे नहीं छोड़ेंगे अब हम इसमें वापस एड़ करेंगे जब आपका हाँ फ्लावर बन जाए तब तक है आपने इसमें फंदे छोड़ने हैं फ्रेंट्स ये देखिए राइट साइड से जो जैसा है मैं वैसा ही इसको बनाके कम्प्लीट करूँगी जालर आपने अलग रखनी है देखिए एक दो तीन चार पांच छे छे फंदे हमार ये पूरा एक फंदा बच गया है जालर से अलग पूरा फ्लावर हमारा ये बन गया है ये आप देख सकते हो हाफ फ्लावर हमारा ये बन गया है अब इस साइड हमने हाफ बनाना है तो वह कैसे बनाना है देखिए ये वाइट का एक फंदा था एक मैस में से इस साइड से औ देखिए, एक, दो, तेन, च्यार, पांच, छैए फंदे बनाएंगे, एक फंदा में इसमें इस साइड से एड़ कर दूँगे, और ये देखिए, आगे के दो, तेन, च्यार, पांच, छैए, साथ फंदे बच गए थे, एक फंदा में आगे से इसमें से एड़ कर दूँगे, इसमें अब हम यह फंदे वापस एड़ करेंगे एक के करके और मैं यहीं से वापस मुड़ जाओंगे राइट साइड से जो जैसा है वैसा ही मैं यहां तक आ जाती हूँ फ्रेंड्स एक बार जालर के हमारे फंदे कंप्लीट हो जाएंगे इस बार एक फंद और और यह देखिए एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, आठ लाइन हमारी यह बन गई है आठ फंदे हमारे यह बढ़ गई है अब देखिए फिर से हम जैसे पहले हमने गटाए थे ऐसे ही हम इनको गटा लेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, और यह आठ आठ फंदे हमने गटा लिये हैं और यह आगे के जो हमारे जालर के 10 फंदे जो हमने स्टार्टिंग में लिए थे इनको हम उल्टा बना लेंगे और जब दूसरी साइड से बनाएंगे तो हम इन फंदों को इन की तरह उल्टा बनाएंगे, सीधा नहीं बनाएंगे सिदाउसी फंदे को बनाएंगे जो हम बढ़ाएंगे और फिर से हमारी ये उल्टी लाइन स्टार्ट हो जाएगे अब यह देख लिए, यहाँ पर फिर से change आएगा friends, यह हमारे यह देखिए यह जालर से आगे हमारे यह दो फंदे हो गई हैं, एक हमने पिछली बार इसमें add कर लिया था, एक मैं फिर से इसमें add कर लूँगी अब ये हमारे हो गए चार और एक मैं इस साइड से इसमें एड़ कर लोगी द्यान से देखिए और आगे से एक फंदा और हम इसमें एड़ कर लेंगे अब तक हम छोड़ते आये थे लेकिन जैसे ही हमारा फ्लावर हाफ बनके कम्प्लीट हुआ तो अब हम इनको वापस एड़ करेंगे ये देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर बनाएंगे तो इसमें गैप आएगा तो ऐसे गैप बरने के लिए बीच में से फंदा उठाईए और ऐसे दो काई कर दीजिए और हम यहीं से वापस मुड़ जाएंगे और मैं इस साइडीब रऊटारंगे और फिर से हम यह एक एक फंदा एड़ करेंगे और अगली बार फिर से यह एक एक कोछ एक बिल्कुल हमारे खतम हो जाएंगे फिर मैं आपको उसके आगे का बताओंगे कि फंदा आपने हर बार ये एड करना है और पिछे से एक फंदा हमने इसमें लेना है गैप बरने के लिए गैप फंदा उठाएंगे और एक़ी ज़र से ले लेंगे ये देखे फ्रेंड्स एक बार आप देख लीजिए बिगनर्स को कई बार प्रोब्लम हो जाएगी तो देखिए अब हमने ये फंदे अपने इस साइड से गटा दिये थे ये हमारे एक फंदा मैंने यहाँ पे अल्रेडी पे लेगे इस बार यहाँ पे बढ़ा लिया है और ये आगे के फंदे देखिए हर बार कितरे हम इनको अब उल्टा बनाएंगे क्योंकि हमारे फंदे यहाँ पे बढ़ने स्टार्ट हो जाएंगे ये देखिए जब आपकी ये आठ लाइन बन जाएगी और देखिए जालर की हमारे शेप बननी स्टार्ट हो गई है तो फ्रेंड्स मैं ये फ्लावर ये दोनों साइड से केक फं दालेके ये फ्लावर के फंदे बिल्कुल खतम करूँगी फिर मैं आपको आगे का बताऊंगी ये देखिए फ्रेंड्स ये फ्लावर हमारा कम्प्लीट हो गया है अब हम क्या करेंगे जैसे बिल्कुल हमने नीचे बना रखा है ऐसा ही हम यहाँ पे उपर बनाएंगे तो आप देखिए ये हमारे पास यहाँ पे जालर से अलग पांच फंदे हैं तो देखिए एक फंदा मैं वाइट फिर से बिल्कुलर का बना दूँगी तो यहाँ पे हमारे च्यार फंदे बच गए जो हमारे पहले थे ये देखिए और ये पूरी रो मैं बना लूँगी और पिछे एक फंदा मैं इसमें फिर से याड़ कर लूँगी right side से ऐसे ही बना के और मैं इस side आ जाऊंगे ये देखिए ये flower हमारा ये वाला बिलू वाला भी complete हो गया friends ये भी complete हो गया अब देखिए अब हमने ये वाला flower बनाना है तो देखिए जो हमारी यहां पे फंदे हैं यहां तक हम ये अपने 15 फंदे ये जहलर से अलग मैं white बना लूँगे नीचे तक है तो द्यान से देखिए यहां से फ्रेंट्स यहां तक देखिए हमारा यह जालर है आगे तक यह आगे के हम काउंट करेंगे एक, दो, तीन, च्यार, पांच, ऐसे इसको खेच देजी आप, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंदरा पंदरा फंदे हमारे यह हो गए अब यह देखिए आगे के फंदे मैं इस कलर से बनाऊंगे द्यान से देखिए अब हम यह वाला फ्लावर बनाएंगे जहां पे भी फ्रेंड्स आपको गैप लगे गैप बरने के लिए आप में ऐसे एक फंदा उठा लेजिए एक के किव हम इसमें एड करेंगे अभी हम निच्चे तक नहीं जाएंगे राइट साइड से मैं इस रो को जो जैसा है मैं वैसा ही बना के कंप्लीट करूँगे यह देखिये अब हमने यह वाला कलर यहाँ पर हमारा आ गया है अब हम यह वाला फ्लावर बनाएंगे यह वाला तो मैं इस रो को उतार लेकि अ जो इदेखिए फ्रेंड्स इच साइड से भी मैं बनाती हूं यहा तक आ गई हूँ अब देखिए यह हमने बिलकुल सिंपल एक मैंने इस बार एड़ कर लिया एक मैं अग्ली बार एड़ करूंगे। जैसा हमने यहां पे नीचे किया था.. आप देखने सकते ओ...... जो हमने नीचे किया था…. यह वाला फLaור हम बनाएंगे.. यह हमारे पंद्रा फंदे थे यहां हमारे 14 फंदे हुगे.. वाइट वाले.. ये हैं और ये इस साइड के जितने भी हमारे ये बचे हुए हैं और एक एक फंदा इसमें से एड कर लेंगे जब हमने ये बनाया था तो हमने एक एक फंदा छोड़ा था अब हम इसमें एड करेंगे एक एक फंदा बिल्कुल सिंपल है ऐसे ही मैं इसमें इस साइड आपकी बार एक एड कर लिया एक मैं अगली बार ले लूँगी यह हमारे चोदा हो गए वाइट वाले जालर से अलग है जो फिर हमारे तेरा हो जाएंगे तेरा होने के बाद फ्रेंड्स मैं इसमें यह यह वाली दस रो बनाऊंगे बिल्कुल सेम ऐसी यहां से हम कोई फंदा कर लेती हूँ और यह एक करके लास्ट तक हम सारे फंदे इसमें एड कर लेंगे तो मैं यह बना लेती हूँ फिर मैं आपको आगे का बताऊं यह देखे फ्रेंड्स यह जो नीचे मैंने यह 10 रो बना रखी है यहां पे बना ली है यह देखे अब हम बिल्कुल इंड में है 2 फंदे हमारे यहां पे पीछे बचे हुए है और 2 ही step हमारे बचे हुए है इसमें देखे हमारा flower बनके complete हो गया है और white की friends बहुत सुन्दर इसकी grace आई है आप यह देखिए white के हमारे पास 13 फंदे है तो एक मैं इसमें add कर लूँगी यह हमारे 14 हो गए और ये देखिए सारे इफंदे मैं बना लूँगी एक फंदा मैं पीछे से एड़ कर लूँगी दो इफंदे हमारे पीछे बचे हुए हैं एक लास्ट की रो और बची हुई है बस ये देखिए गैप है फ्रेंट्स इस गैप बरने के लिए फंदा उठाएंगे और दो का एक कर देंगे ये देखिए जिस से भी हम ये गैप उठाते हैं फ्रेंट्स इसकी एक चेन सी बनती जाएगी बहुत सुन्दर ये इसका डिजाइन बनता है और हमारा गैप भी खतम हो गया यही से वापस मुट जाएगे अगली बार फ्रेंट्स मैं इसमें एक फंदा और एड कर लूँगे तो हमारे 15 फंदे ये हो जाएंगे और 15 फंदे हमारे ये हो जाएंगे फिर मैं आपको अगले फ्लावर की स्टाटिंग करके बताऊँगे तो मैं ये रो उतार लेती हूँ ये देखिए 14 फंदे मेरे white के हैं एक फंदा मैं इसमें और add कर लोगी 15 फंदे friends हो गई है हमारे और 15 फंदे मेरे ये pink के हो गई है फंदे हमारे बिल्कुल half half हो गई है और जो सबसे पहले हमने फंदा छोड़ा था उसको भी मैं इसमें add कर लोगी फ्लावर बनके हमारा complete हो गया है ये देखिए friends फिर से आपको gap लगे तो gap भरने के लिए आप ऐसे कोई भी फंदा बीच में से उठाईए और दो का एक कर दीजे दो का एक करना मत भूलिए ये देखिए कितने सुन्दर हमारी चेंसी बनती आई है ये देखिए फ्लावर के बीच में और हमारा कहीं पे भी gap नहीं है इस रोकों में उतार के complete करके मैं यहां तक आ जाऊंगी फिर मापको आगे का बताओ ये देखिए फ्रेंड्स जालर के फंदे मैंने अलग कर लिये हैं यहां से यह जो सीधा फंदा है इसके आगे के हमारे ये डिजाइन के फंदे हैं तो देखिए एक दो तेन ये पंदरा फंदे हैं हमारे यहां तक मैं ये इसी कलर से बनाऊंगी क्योंकि ये हमारा बेस कलर है फ्लावर में हम अपने कलर चेंज करते रहेंगे मैं इसमें फ्रेंड्स ये ही लगाऊंगी फ्लावर में लेकिन उसके दोनों कलर अपोजिट लगाऊंगी ये देखिए जो हमारा उपर था ये मैं नीचे लगाऊंगी जो नीचे था हमारा उपर आ जाएगा जैसे मेरे में है ये देखिए ये उपर था तो अगले में ये यहाँ पे आ गया और ये जो यहाँ था वो हमने उपर ऐसे चेंज कर रखा है जो यहां था वो उपर चला गया तो देखिए अब यहां से फ्रेंड्स आप कोई भी इसमें जरूरी नहीं है कि आप यही color लगाओ कोई भी आप अपने पसंद का इसमें color आप कोई भी color multi color में भी आप इसको बना सकते हो तो यहां से हम अपना color change करेंगे देखिए दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा और यह पंदरा यह देखिए color हमने set कर लिया है फ्रेंड्स जहां पे यह color था वाला अगले flower में यह वाला color यहां आ जाएगा यह देखिए हमने color change कर लिया है जैसे मेरे में है और आपने सेम तरीके से ऐसे ही बनाना है फ्रेंड्स जैसे हमने नीचे starting की थी 15-15 फंदे हो गए फिर यह हमारे 14 हो जाएंगे फिर 13 हो जाएंगे जब 13 हो जाएंगे तो हम ऐसे 10 लाइन बना लेंगे उसके बाद फिर से हम इनको 14 करेंगे और फिर से 15 करेंगे और उसके बाद फ्रेंड्स सामया पे उपर आप यह वाला कलर लगा लीजिए जैसे मैंने यह लगाया है उपर के 4 फंदे छोड़ के सारे फंदे आप जहां तक फंदे छोड़ रखे हैं उसके आगे के फंदे एक ही कलर के बना लेना और फिर जैसे जैसे मैंने यह बताया है ऐसे ही आप इसको बनाएगा देखे वाइट में फ्रेंड्स बहुत सुन्दर इसकी ग्रेस आई है बहुत सुन्दर इसकी लुक है और देखे जालर के साथ जब आप इसको बनाओगे तो बहुत सुन्दर फ्रेंड्स इसकी लुक आए हो तो प्लीज इसे लाइक कर लीजिए मेरे चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए बैल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरी नई वीडियो का नोटिकेशन आपको सबसे पहले मिले आप उसे मिस ना करो यह देखे फ्रेंड्स काफी बड़ा बना हुआ है यह दे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई डिजाइन के साथ थैंक यू